हेई यो एभीबड़ी वेल्कम बैक टो आवर चैनल तो गाइज आज के वीडियो में मेरे पास आया है फ्लिपकट का एक डबा तो तो मैंने इसको कल ही ओडर किया था बुस्टो का फाइन आट्स वाला ग्राफाइट पेंसिल 12 सेट का तो इसको ओपेन किया हुआ है तो मैं आ पेंसिल 12 सेट का और यह बॉक्स मेरे कुछ काम का नहीं तो तो इसको आज हम रिवीव करने वाले है और गाइज मेरे तरफ से आपको एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक करो और नीचे कमेंट करके बताओ आपको यह पेंसिल कैसा लगा तो गाइज मैं वेस्ट बेंगॉल से हूँ इसलिए मेरे हिंदी थोड़ा अटक अटक जाता है मैं हिंदी उतना अच्छा से नहीं बोल सकता हूँ तो इसलिए कई पर भी कोई गलती हो जाए हिंदी में तो प्लीज गाइज माप कर देना उसके लिए तो स्टाट करते हैं वीडियो लेट स्टार्ट तो गाइज यह रहा हमारे पास ब्रुष्टो का फाइनाइट्स वाला ग्राफाइट पेंसिल 12 सेट का है यह तो इसको पहले ओपन करके देख लेते है तो कुछ ऐसा है यह पेंसिल और आप देख सकते हैं को मैं उठा कर दिखा देता हू आप देख सकते हैं पूरा ब्लैक मैट फिनिश में है और यह मैट फिनिश मुझे बहुत ही अच्छा लगा और मैट फिनिश के उपर सिल्वर कलर का और यह जो ग्रेट का मार्क है वो ब्लैक में हुआ है तो इसके बाद हम लोग इसका इस सब पेंसिल को शेट करके देखते हैं एक पेज में देखते हैं कैसा शेड होता है इस पेंसिल में तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यह आपर लाइन्स काट लेया है तो हम अब शेट करके देख लेते हैं यह कैसा है झाल झाल कर देख सकते मेरा शेडिंग ही आपर कम्प्लीट हो गया है तो मुझको तो बहुत अच्छा लगा यह पेंसिल शेडिंग करने में क्यूप कि इसका जो लेट क्वालिटी है भाई अच्छा है ग्राफट क्वालिटी बहुत ही अच्छा है कि और शेट करने के टाइम पूड़ स्मूध लग रहा था एकदम और इसको हम ब्लेंड करके देख लेते हैं एक बार ये ब्लेंडिंग कैसा होता है इसमें तो लिखा है स्मूध ब्लेंडिंग होगा देखते हैं कैसा होता है तो आप यह पर देख सकते हैं कि मेरा शेडिंग बोल रहा हूँ मेरा ब्लेंडिंग तो हो गया आपके सामने डेजल्ट है और मुझे ब्लेंड करने में कोई दिक्कत नहीं हुआ बहुत ही स्मूध ब्लेंडिंग हुआ ये मुझे तो अबरॉल ये पेंसिल बहुत ही अच्छा लगा और इसको नहीं देखा जाता आर्ट लाइन के पेंसिल में एच वी और टू भी बड़बर लगभग सेम ही होता है तो यहाँ पर मुझे को यह फड़क नजर आया और इसको शार्प करके देख लेते हैं इसका उट का क्वालिटी कैसा है तो शार्प करता है तो यह रहा मेरा शार्पन तो इसको शार्प कर लेते है एक बड़ तो मैं आप देख सकते हैं मैं बी पिंसिल को शार्प कर रहा हूँ गल्ती हो गई तो मैं इसको साफ करके आप लोग से मिलता हूँ तो गैस मुझे तो ये पिंसिल ठीक ठकी लगा और इसका ऊट क्वालिटी मैं बटाव तो इसका ऊट क्वालिटी उतना अच्छा भी नहीए उतना बुरा भी नहीए इसका रौिजाइन है रहा था है यह मुझको लिटरिलिक बहुत ही अच्छा लगा मुझको इसका डिजाइन और यह जब शेट कर रहा था मैं तो बहूत ही अच्छा लग रहा था है बहुत ही स्मूध हो रहा था क्यों कि जो आड़ लाइन marque पेंसिल होता है उसके बहुत ही मतलब अटक-टक के शेड होता है उसके HB2B यह मतलब लाइट ग्रेट का पेंसिल और यह इस पेंसिल में वैसा कुछ नहीं हो रहा था तो इसलिए मुझको मैं पेंसिल बहुत ही अच्छा लगा और वूट कुलिटी उतना भी अच्छा नहीं यह मतलब उतना भी बुड़ा भी नहीं है तो आप इसको आप इसको अपशा ऐस ए ओर और आप मेरे को आप अगर एक टूबी पेंसिल दो उसको मैं घिस घिस कर मैं डार्क करके ड्रॉइंग कर देता हूँ तो अगर आपके पास इसको लेने के लिए पैसा है तो आप इसे ज़रूर बाई कीजिए और मेरे चैनल के नीचे डिस्क्रिप्शन बे इसका लिंक भी दिया होगा और अगर ये वीडियो आप लोग अच्छा लगा तो लाइक करो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करो आप लोग सपोर्ट दिखाओ प्लीज तो गाइस मिलते हैं जल्दी नेक्स वीडियो में तब के लिए थैंक्यू सो मच फ़रोचिंग बाई बाई